डियर स्टूडेंट, आप सभी का AP study commerce and English Guru channel में स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 27 को कवर किया, आज हम क्वेश्चन नंबर 28 को बनाएंगे। क्वेश्चन नंबर 27 भी थोड़ा बड़ा है, लेकिन ये जो प्रश्न है छत्तीसगढ़ 2020 ए बी सी सी तीनों सेट में आया था, इसलिए हमने उसको विस्तार से बताया। आज हम क्वेश्चन नंबर 28 को भी विस्तार से समझेंगे। अ ब और स अपनी पूंजी के अनुपात में लाभ विभाजन करते हैं। अ ब स पूंजी के अनुपात में लाभ विभाजन करते हैं। तो यहाँ पर हमको जब अनुपात निकालना होगा तो इनकी पूंजी के हिसाब से अनुपात निकालेंगे, बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार और पंद्रह हज़ार। तो इसका जो अनुपात वो कैसे निकलेगा, तो देखिए पूंजी के अनुपात के लिए बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार इस प्रकार से लिख दीजिएगा। अब यहाँ पर क्या किया हमने, तीन जीरो जीरो, यहाँ पर तीन शून्य है तो हमने तीन शून्य को कटा दिया। अब बचा क्या यहाँ पे पंद्रह, यहाँ पर पंद्रह, यहाँ पे बीस। तो हम इसको ऐसी संख्या से भाग देंगे जो सबसे भाग चला जाए, मतलब ऐसी कॉमन संख्या से भाग देंगे जो सब में भाग चला जाए। तो यहाँ पे क्या किया, पाँच तिया पाँच तिया और पाँच चौके, मतलब चार अनुपात तीन अनुपात तीन, ये हमारा अनुपात आ गया। इसी अनुपात को लेकर के हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अब हम चलते हैं, यहाँ पे चिट्ठा दिया हुआ है, तो चिट्ठा में देखिए लेनदार तीस हज़ार पाँच सौ, पूंजी दिया हुआ है बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार, अधिकोष रोकड़ दिया पैंतीस सौ रुपया, देनदार दिया है पैंतीस सौ, ये सॉरी पैंतीस हज़ार, और स्कंद दिया है पंद्रह हज़ार, संयंत्र दिया पच्चीस हज़ार और उपकरण दिया है दो हज़ार, ठीक है। इतने चीज़ें दी हुई है। अब हमको क्या करना है, समायोजन की प्रविष्टि यहाँ पे दी है। उस दिन सब फर्म से अवकाश ग्रहण करता है और फर्म की ख्याति का मूल्यांकन अट्ठारह हज़ार रुपये किया गया। तो इस फर्म की जो ख्याति है उसमें अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार की राशि को ज्ञात करेंगे। अट्ठारह हज़ार रुपये में स का भाग कितना है इसको ज्ञात करेंगे। स्कंद का पुनर्मूल्यांकन बीस हज़ार रुपये। अब स्कंद पहले कितना का था, अब कितना हुआ उसको ध्यान देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे स्कंद जो है प्रश्न में जो दिया हुआ है, स्कंद है पहले पंद्रह हज़ार का, अब कितना हो गया स्कंद की राशि, तो स्कंद की राशि हो गई बीस हज़ार, मतलब स्कंद में पाँच हज़ार रुपये की वृद्धि हुई। संयंत्रों का पंद्रह हज़ार रुपया, संयंत्रों को पंद्रह हज़ार, तो पहले संयंत्र कितने के थे, पहले जो संयंत्र थे वो थे पच्चीस हज़ार के, इससे सीधा राशि दस हज़ार रुपये कम हो गया। तो यहाँ पे संयंत्र की राशि कम हो गई, मतलब संपत्ति में कमी आ गई, ठीक है। फिर उसके बाद उपकरण का एक हज़ार, पहले दो हज़ार था उपकरण, अब एक हज़ार हो गया। उपयुक्त समायोजनों से लाभ हानि समायोजन खाता, लाभ हानि समायोजन खाता का मतलब होता है पुनर्मूल्यांकन खाता ही बनाने को कह रहा है। फिर साझेदारों का पूंजी खाता बनाने का बोल रहा है और फिर जनरल प्रविष्टियाँ कीजिए। तो हमको तीनों चीज़ें बनाना है, एक तो पुनर्मूल्यांकन खाता, पूंजी खाता और जनरल प्रविष्टि, तीनों चीज़ों को करना है। तो सबसे पहले हम चलते हैं पुनर्मूल्यांकन खाता की ओर। तो पुनर्मूल्यांकन खाता क्वेश्चन नंबर हम बना रहे हैं अट्ठाईस को। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्कंद के मूल्य में वृद्धि हुआ बोल रहा है प्रश्न में, क्या कह रहा है, स्कंद के मूल्य में वृद्धि।
तो यहाँ पर देखिए स्कंद के मूल्य में वृद्धि 28 नंबर का प्रश्न है, तो स्कंद खाता को कितना का वृद्धि, पाँच हज़ार का। क्यों, यहाँ पर हमने देखा है, ये देखिए स्कंद अभी कितना का बता रहे हैं, स्कंद पुनर्मूल्यांकन बीस हज़ार और था कितने का, तो यहाँ पर था वो था पंद्रह हज़ार का, पंद्रह हज़ार से ये बीस हज़ार हुआ, मतलब पाँच हज़ार की वृद्धि हो गई। उसी को हमने यहाँ पर लिखा। इसका अब पूंजी में सॉरी संपत्ति में वृद्धि होगी तो हम क्रेडिट पक्ष में लिख-, लिखेंगे पुनर्मूल्यांकन खाता के, तो यहाँ पे स्कंद खाता को करके पाँच हज़ार रुपये लिख दिया, ठीक है। अब संयंत्र में और उपकरण में कमी हुई, तो संयंत्र में कितनी की कमी हुई, दस हज़ार की, जिसको दस हज़ार हमने लिखा। यहाँ पर देखिए संयंत्र का पहले रेट कितना था, संयंत्र का रेट था पच्चीस हज़ार और उपकरण का रेट था दो हज़ार, और जिसको कितना कर दिया गया, तो यहाँ पर लिखा है कि संयंत्र को पंद्रह हज़ार रुपया और उपकरण का आदि का एक हज़ार रुपया किया गया। तो यहाँ पर पच्चीस हज़ार से पंद्रह हज़ार हो गया, मतलब दस हज़ार की कमी आ गई। अब यहाँ पे एक हज़ार की कमी आ गई उपकरण में, तो दोनों को लिख दिए संयंत्र खाता से करके दस हज़ार की कमी आई उसको, उपकरण खाता से करके एक हज़ार, जिस राशि की कमी आई उसी को लिखना रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया। अब इधर का योग है तो दस और एक ग्यारह हज़ार, लेकिन इधर का योग कितना हो रहा है पाँच हज़ार, मतलब छः हज़ार की कमी, तो पूंजी खाता से करके लिख देंगे। और यहाँ पर जो आया है वो है क्या, हानि है। इस हानि को हम यहाँ पे कितना का, छः हज़ार का, तो छः हज़ार को यहाँ पे लिख दिया पूंजी खाता से करके छः हज़ार। अब अ ब और स में जो इसको क्या करेंगे, भाग निकालेंगे। तो अ ब और स का भाग कौन से अनुपात में निकालेंगे, तो शुरू में ही हमने क्लियर किया था। ये देखिए पूंजी का अनुपात निकाला था चार अनुपात तीन अनुपात तीन, इसी अनुपात में इस छः हज़ार की राशि का गणना करेंगे। तो चार तीन और तीन मतलब हो गया चार तीन सात तीन दस, मतलब इसको लिख सकते हैं चार बटे दस, तीन बटे दस और तीन बटे दस। तो हम पहले चार बटे दस निकालेंगे। ये चार बटे दस किसका रहेगा, तो चार बटे दस जो है यहाँ पे प्रश्न अनुसार कौन कौन साझेदार हैं उसको देख लीजिए। तो साझेदार जो है हमारे पास हैं वो है अ ब और स। तो पहला यहाँ पर अ का ये जो है चार बटे दस अ का हो गया, ये ब का हो गया और ये स का हो गया, तो चार बटे दस भाग। तो यहाँ पर देखिए हमने निकाला छः हज़ार का चार बटे दस भाग, छः हज़ार का चार बटे दस भाग निकाला तो चौबीस सौ, छः हज़ार का तीन बटे दस भाग निकाला तो अट्ठारह सौ, छः हज़ार का तीन बटे दस निकाला तो अट्ठारह सौ, चार अनुपात तीन अनुपात तीन। तो यहाँ पर टोटल कितना, छः हज़ार रुपये, ठीक है। इस प्रकार से आपको पुनर्मूल्यांकन खाता बनाना है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का। ये आप समझ गए होंगे भली भांति। अब हम चलते हैं इसका पूंजी खाता बनाने की ओर। अब पूंजी खाता कैसे बनेगा, तो हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि साझेदारों के पूंजी खाता बनाने के लिए किन किन चीज़ों को ध्यान में देना पड़ता है। तो हम पहले पूंजी, पूंजी जो है कहाँ से देखेंगे तो चिट्ठा में, चिट्ठा में हमको पूंजी दिखाई देगा। जो हमको प्रश्न में जो चिट्ठा दिया रहता है उसी चिट्ठा में साझेदारों का पूंजी लिखा हुआ होता है। यहाँ पर देखिए साझेदारों का, यहाँ पे चिट्ठा जो है इसमें साझेदारों का पूंजी लिखा है बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार, इसको ध्यान में रखना है। दूसरा चीज़ ध्यान में रखना है, सामान्य संचय है, चिट्ठा में अगर सामान्य संचय लिखा है तो उसकी राशि को बांटेंगे। लाभ हानि अगर दिया है तो उसकी राशि को हम जो है साझेदारों में बांटेंगे, चिट्ठा में ये दिया रहेगा, सामान्य संचय भी चिट्ठा में दिया रहेगा। पुनर्मूल्यांकन का लाभ या हानि, जैसे अभी पुनर्मूल्यांकन खाता बनाए ना उसका लाभ या हानि है तो, और ख्याति का समायोजन, तो ख्याति की जो राशि है उसमें जो अवकाश ग्रहण कर रहा है जो साझेदार, उसकी राशि का समायोजन जो बचे हुए साझेदार हैं उसके में करना पड़ता है, ठीक है। इसका जो है हम एंट्री साझेदारों के पूंजी खाता के अंतर्गत करेंगे, ठीक। तो इन चीज़ों को विशेष ध्यान में रख करके हमको बनाना है। तो यहाँ पर पूंजी बस दिया हुआ है, तो साझेदारों को जो पूंजी दिया है यहाँ पे देखिए अ ब स का बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार, जिसको हम यहाँ पे लिखेंगे शेष लाया गया पूंजी बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार, अ ब और स का लिख दिए। अब सामान्य संचय नहीं है, कुछ नहीं है, तो हम क्या करेंगे, कुछ नहीं लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद और क्या देखना है, तो पुनर्मूल्यांकन का लाभ को देखेंगे। तो देखिए पुनर्मूल्यांकन का लाभ भी तो है, तो पुनर्मूल्यांकन का लाभ है कि हानि है, तो यहाँ पर देखिए पुनर्मूल्यांकन जब खाता बनाएं तो पुनर्मूल्यांकन से हमको हानि हुई थी, पुनर्मूल्यांकन से हानि हुई चौबीस सौ, अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ। तो इस हानि को हम अगर ये समाकलन में तो विकलन में चला जाएगा, साझेदारों के पूंजी खाता बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए साझेदारों के पूंजी खाता में पुनर्मूल्यांकन खाता सही करके लिख दिए, आ का चौबीस सौ, ब का अठारह सौ और स का अठारह सौ, ये हानि हुई, इसकी एंट्री हमने यहाँ पे कर दिया। फिर उसके बाद जो बचा हुआ है वह है ख्याति का, तो फर्म की जो ख्याति प्रश्न में दी हुई है वो अठारह हज़ार रुपये दी हुई है, उसमें स का हिस्सा निकालेंगे। तो स का हिस्सा, तो इनका जो अनुपात क्या निकाले थे, चार अनुपात तीन अनुपात तीन जो निकाले हैं, इसी अनुपात में हम ख्याति की राशि। अब देखिए ये जो चार है मतलब अ का है, ये ब का और ये स का है, मतलब तीन हिस्सा जो है स का है, और स जो है अवकाश ग्रहण कर रहे हैं, इसलिए स के भाग को निकाल रहे हैं। ख्याति का जो पूरा है मतलब फर्म की जो ख्याति, फर्म की ख्याति का मतलब इसमें अ ब और स तीनों का जुड़ा हुआ है, इसमें जो साझेदार अवकाश ग्रहण करता है उसकी ख्याति की राशि ज्ञात की जाती है। तो स अवकाश ग्रहण कर रहा है इसलिए स का हिस्सा देख लेंगे, तीन है मतलब तीन है मतलब तीन बटे दस, तो दस अठारह हज़ार में तीन बटे दस भाग निकालेंगे तो हमारा आ गया चौवन सौ, पाँच हज़ार चार सौ आ गया। अब इस पाँच हज़ार चार सौ में मतलब इतनी ख्याति की राशि स को मिलेगी। अब इस ख्याति की राशि में आ, आ कितना देगा और ब कितना देगा इसकी गणना करेंगे तो सी के भाग में, सी के ख्याति में ए का भाग कितना रहेगा और बी का भाग कितना रहेगा, तो इसको हमको निकालने के लिए प्राप्ति अनुपात की आवश्यकता होती है। किस अनुपात की आवश्यकता होती है, प्राप्ति अनुपात। लेकिन अगर प्रश्न में केवल प्रश्न में देखिए, यहाँ पर प्रश्न को आपको बताता हूँ। अगर प्रश्न में केवल जो है पुराना अनुपात दिया है, अब ऐसा अपने पूंजी का अनुपात में लिखा है, केवल पुराना अनुपात दिया है और यहाँ पर कहीं पर भी नया अनुपात नहीं दिया है कि भविष्य में और ब लाभ को इस प्रकार से बांटते हैं करके नहीं लिखा है कहीं पर भी, तो इस स्थिति में हम क्या करते हैं, जो पुराना अनुपात होता है उसी अनुपात को हम प्राप्ति अनुपात मानकर, उसी अनुपात को हम प्राप्ति अनुपात मान करके जो आ, मतलब ख्याति की राशि है उसका समायोजन करेंगे। तो प्राप्ति अनुपात में हम क्या कर देंगे, जैसे हमने यहाँ पर बताया कि चार अनुपात दस, तीन अनुपात दस और तीन अनुपात दस, अ ब और स का तीनों का मिल गया। तो यहाँ पर स तो है अवकाश ग्रहण कर रहा है, तो अ और ब बचे, तो अ और ब का जो हिस्सा है वह है चार अनुपात तीन, जिसको चार बटे दस, तीन बटे दस लिखे हैं। अब इन दोनों में इस ख्याति की राशि, जो स की ख्याति की राशि है उसका वितरण होगा, मतलब ये, ये इतना भाग देंगे, ये, ये चार भाग जो है कौन देगा, अ देगा और तीन भाग कौन देगा, ब देगा। तो यहाँ पर नया अनुपात नया अनुपात बन जाएगा चार अनुपात तीन, जिसको हम क्या लिख सकते हैं, चार बटे चार तीन सात, और ये प्राप्ति अनुपात और तीन बटे सात, ये प्राप्ति अनुपात की गणना हमने यहाँ पर से कर लिया। तो चार अनुपात तीन में बांटेंगे, इसी पुराना अनुपात को ही क्या मानते हैं, प्राप्ति अनुपात। तो चार अनुपात तीन ही पुराना अनुपात है, ठीक, इसी को हम क्या है प्राप्ति अनुपात मान लिए, और जो स का हिस्सा अवकाश ग्रहण इसको छोड़ देते हैं प्राप्ति अनुपात के समय। तो यहाँ पर देखिए हमने क्या क्या, सी के भाग में ए का भाग तो चार अनुपात तीन है, मतलब चार बटे सात भाग किसका, ए का, और तीन बटे सात भाग बी का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चौवन सौ गुणे चार बटे सात कर दिए तो हमारा कितना आ गया, तीन हज़ार छियासी। इसको जब कटाएंगे तो पॉइंट में आएगा, इसको ध्यान रखिएगा। फिर उसको तीन बटे सात भाग ब का जो चौवन सौ गुणे तीन बटे सात, अब कटाएंगे सात हज़ार ये सात सौ इकहत्तर पॉइंट फोर। अब इसको लिखेंगे तो हम क्या लिख देंगे, तेईस सौ चौदह। ये दोनों राशि निकल गया। इस दोनों राशि को हमको क्या करना है, मतलब सी के भाग की जो ख्याति है उसमें से अ जो है देगा तीन हज़ार छियासी रुपया, तो हम यहाँ पर लिख देंगे अ के पूंजी खाता से स को दे रहा है, अ दे रहा है स को, इसलिए हम थ्री जीरो एट सिक्स, ठीक है, सा के में लिख दिए, और ब देगा दो दो हज़ार तीन सौ चौदह, तो ये देखिए दो हज़ार तीन सौ चौदह, तो हमने यहाँ पे दो हज़ार तीन सौ चौदह लिख दिया, ठीक। इसकी पंजी प्रविष्टि क्या करते हैं, तो पंजी प्रविष्टि जो करते हैं ये है पुनर्मूल्यांकन, सॉरी, ए का पूंजी खाता विकलन, बी का पूंजी खाता विकलन, सी के पूंजी खाता से तीन हज़ार छियासी और दो तेईस सौ चौदह और यहाँ पे हो गया चौवन सौ। तो ए और बी का पूंजी खाता देखिए विकलन में है, तो जब हम इसको साझेदारों का पूंजी खाता बनाएंगे तो विकलन वाले को समाकलन में लिखेंगे, इसलिए ए का पूंजी खाता और बी का पूंजी खाता को करके देखिए समाकलन पक्ष में लिखे, और उसी प्रकार जो सी का पूंजी खाता है वो समाकलन में है से और चौवन सौ की राशि है, तो सी के पूंजी खाता से करके हमने यहाँ पे लिखा तीन हज़ार छियासी रुपया अ, अ ने दिया और ब ने दिया तेईस सौ चौदह रुपया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये जो राशि है इतनी राशि कम होगी अ और ब के में, इसलिए ऐसा किया गया है, ठीक है। और यहाँ पे स जो है प्राप्त कर रहा है अ से और ब से, इसलिए यहाँ पर इसके में राशि को लिखा गया है, ठीक। इस प्रकार से आपको करना है। अब आगे बढ़ेंगे और समझेंगे प्रश्न में और क्या लिखा है। तो प्रश्न में जो है ये वाला हो गया पुनर्मूल्यांकन के हानि को लिख दिए। अब स के सी के ऋण खाता से, मतलब स के ऋण खाता से, ये प्रश्न में दिया हुआ है सत्ताईस नंबर में, स को रकम चुकाने का, अच्छा सत्ताईस नहीं है अट्ठाईस नंबर का बना रहे हैं, तो अट्ठाईस नंबर में यहाँ पर लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है कि ये सब कर लिए, एक मिनट, अट्ठाईस नंबर का ही प्रश्न है। तो यहाँ पर ये सब हो गया, लेकिन प्रश्न में ये नहीं लिखा है कि जो साझेदार जो अवकाश ग्रहण कर रहा है उसको रोकड़ से भुगतान किया गया। जैसे इसमें लिखा हुआ था क्वेश्चन में यहाँ पे कि स को रकम चुकाने के बाद, स को रकम चुकाने के बाद फर्म का चिट्ठा बनाइए बोला है, मतलब रकम चुका दिया गया था जितना उसका आ रहा था स का हिस्सा। उसी प्रकार इसमें जो अट्ठाईस नंबर के क्वेश्चन में यहाँ पे रकम चुकाने की बात नहीं कही गई है। अब जब रकम चुकाने की बात नहीं की गई है तो उसकी राशि को ऋण खाते के रूप में डाल देते हैं। स का ऋण खाता के रूप में जैसे बीस हज़ार चार सौ का यहाँ पर उत्तर दिखा रहा है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, स के ऋण खाता से, स के ऋण खाता मतलब सी के ऋण खाता से करके जो इधर जितनी राशि उसको प्राप्त होना है स को पंद्रह हज़ार, तीन हज़ार छियासी और दो तेईस सौ चौदह, मतलब टोटल कितना हो गया बीस हज़ार चार सौ, इतनी राशि, इतनी राशि यहाँ पर बीस हज़ार चार सौ की राशि है। इस बीस हज़ार चार सौ की राशि में सी, सी के ऋण खाता से, सी के ऋण खाता से करके अंतर की राशि यहाँ पर अठारह सौ रुपये हानि हुई थी, इस हानि को तो भरपाई करना पड़ेगा ना सा को, तो हानि को माइनस करने के बाद जो बचा वो सी के ऋण खाता से करके अठारह हज़ार छः सौ रुपया डाल दिए, ठीक है। इस प्रकार से ये जो है बनेगा। और शेष ले जाए जो बचा हुआ और जो साझेदार है अ और ब के, उसके में चौदह, चौदह हज़ार पाँच सौ चौदह, ये दोनों को घटाने के बाद यहाँ पर, और इधर इस पंद्रह हज़ार में इन दोनों को घटाने के बाद जो आया उसको हमने यहाँ पर लिख दिया दस हज़ार आठ सौ छियासी रुपया, ठीक। तो इस प्रकार से इसको बनाना है। ये देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, साझेदारों का पूंजी खाता इस प्रकार से बनेगा। अब हम चलेंगे पंजी प्रविष्टि की ओर। पंजी प्रविष्टि को भी देखेंगे कि पंजी प्रविष्टि किस प्रकार से हमको बनाना है, ठीक है। पंजी प्रविष्टि में देखिए क्या हो रहा है। पंजी प्रविष्टि में सबसे पहले तो हम उसी के हिसाब से चलेंगे जो समायोजन की प्रविष्टि दी हुई है। तो समायोजन की प्रविष्टि में दिया हुआ है क्या, अठारह हज़ार रुपया किया गया। ख्यातिक मूल्यांकन अठारह हज़ार, स्कंद का पुनर्मूल्यांकन बीस हज़ार। इसी को लिखेंगे। अब स्कंद के मूल्य में वृद्धि हो रहा है, इसलिए स्कंद का स्कंद खाता विकलन पुनर्मूल्यांकन खाता से स्कंद का मूल्य में वृद्धि होने पर पाँच हज़ार पाँच हज़ार लिख दिए। फिर पुनर्मूल्यांकन खाता विकलन संयंत्र खाता से उपकरण खाता से संपत्तियों के मूल्य में कमी का लेखा। यहाँ पे लिखा है, प्रश्न में लिखा है कि संयंत्र पंद्रह हज़ार उपकरण एक हज़ार का हो गया। मतलब पहले कितने के थे? तो पहले जो थे वो थे आपका दो पच्चीस हज़ार का संयंत्र था, दो हज़ार का उपकरण था, तो दोनों में कमी हो रही है, इसलिए हमने यहाँ पर संयुक्त प्रविष्टि कर दिया। यहाँ पे दस हज़ार कमी संयंत्र पे और उपकरण में एक हज़ार, और यहाँ पे दो टोटल कर दिए ग्यारह हज़ार। पुनर्मूल्यांकन खाता विकलन संयंत्र खाता से उपकरण खाता से। अब जो सी की ख्याति की राशि है उसका हम समायोजन किए तो ए का पूंजी खाता विकलन, बी का पूंजी खाता विकलन, सी के पूंजी खाता से, ये भी पूंजी प्रविष्टि हो गया। अब इस पुनर्मूल्यांकन से लाभ या हानि, तो पुनर्मूल्यांकन जब खाता बनाए तो हमको यहाँ पर पता चला कि क्या हो रहा है, यहाँ पे पुनर्मूल्यांकन से हानि हुई है, ठीक है। तो अब आशा के में बांटे तीनों में चौबीस हज़ार, अठारह हज़ार और अठारह सौ, इसी का पूंजी प्रविष्टि करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाता है, हानि होता है तो साझेदारों का पूंजी खाता विकलित होता है, विकलन में आता है। तो आ का पूंजी खाता विकलन, ब का पूंजी खाता विकलन, स का पूंजी खाता विकलन, पुनर्मूल्यांकन खाता से हानि का सभी साझेदारों में वितरण। ये देखिए, तो इस प्रकार से जो है चार पूंजी प्रविष्टि आपको करनी है। चार पूंजी प्रविष्टि करेंगे, इतने में आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर कौन सा का है, ये अट्ठाईस का है, ठीक। तो इतना आपको करना है, इन चीज़ों को समझना है। तो आज के बस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।